जब मेहनत करने के बाद भी सपने पूरे नहीं होते तो रास्ते बदलिए, सिद्धांत नहीं, क्योंकि पेड़ भी हमेशा पत्ते बदलता है, जड़ नहीं। और इसे समझ लिया तो यही आप लोगों के लिए आज सफलता का गुरु मंत्र बन जाएगा। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं Suresh Shrimali और आप देख रहे हैं 20 सितंबर मंगलवार आज का राशिफल। मेरे प्रिय साथियों, अगर आप मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो मैं आज यानी 20 तारीख से लेकर 27 तारीख तक लंदन, लेस्टर, बर्मिंघम यानी यूके की यात्रा पर रहूंगा। उसके बाद 1 अक्टूबर दिल्ली, 2 अक्टूबर लखनऊ, 7 अक्टूबर मुंबई, 8 अक्टूबर नागपुर और 9 अक्टूबर पुणे में रहूंगा। वहां से लौटने के बाद 15 अक्टूबर सूरत, बड़ौदा और 16 अक्टूबर को अहमदाबाद रहूंगा <clears throat> और 17 अक्टूबर को दिल्ली रहूंगा। आप चाहें तो यहाँ पर मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं, अन्यथा रोजाना ही मैं टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा भी लोगों से जुड़ता हूं। मेरे प्रिय साथियों, आज के राशिफल में सबसे पहले बात करेंगे गुरु मंत्र की। काम में अनावश्यक अगर विलंब हो रहा है तो क्या विशेष उपाय करें। छह राशि के बाद सात स्पेशल बात करेंगे पितृ दोष के लक्षण क्या होते हैं और कार्यक्रम के अंत में होगा एस्ट्रो ज्ञान, लेकिन शुरुआत गुरु मंत्र से। कई बार हमारा तीन दिन का काम तेरह दिन में नहीं होता है और बनते काम बिगड़ जाते हैं। इसके लिए आप सर्वप्रथम आज प्रातःकाल सूर्यदेव को अर्घ्य देकर दिन की शुरुआत करें। अपने पितरों की तस्वीर पर लाल पुष्प की माला अर्पित कर चंदन का तिलक करके धूप करें। दूध से बना हुआ भोग अर्पित करें। गाय को हरे चारे के साथ आटे की एक लोई में तिल और जौ भरकर खिलाएं। संध्या आरती के बाद चांदी का एक चौकोर टुकड़ा बहते हुए जल में प्रवाहित करें। अपने कार्यों को पूर्ण करने के लिए पूर्वजों से प्रार्थना करिए। देखिएगा आपके काम में गति जरूर आएगी। <clears throat> प्रिय साथियों, चंद सेकंड और चंद मिनट आपके लूंगा आज की Kundali और आज के पंचांग को लेकर। आज रात को नौ बजकर छब्बीस मिनट तक दशमी और बाद में एकादशी तिथि रहेगी और आज ही रात को नौ बजकर छह मिनट तक पुनर्वसु नक्षत्र और फिर पुष्य नक्षत्र रहेगा। ग्रहों से बनने वाले वाशी योग, आनंद आदि योग, अनफा योग का साथ तो मिल ही रहा है और बुधादित्य योग का साथ भी मिल रहा है, लेकिन आज एक वरियान योग भी बन रहा है। अगर आपकी राशि मिथुन, कन्या, धनु और मीन है तो हंस योग और भद्र योग का लाभ मिलेगा और मेष, कर्क, तुला और मकर है तो एज यूजुअल शश योग का लाभ मिलेगा। आज चंद्रमा दोपहर में दो बजकर तैंतीस मिनट के बाद घर वापसी करेंगे कर्क राशि में। और आज के दिन अगर आप किसी शुभ या मांगलिक कार्य के लिए शुभ समय की तलाश में तो एक ही बार मिलेगा। दोपहर सवा बारह से दो बजे तक लाभ और अमृत का चौगड़िया है और दोपहर को तीन से साढ़े चार बजे तक राहु काल के समय शुभ और मांगलिक कार्य न करें। वहीं आज सुबह आठ बजकर तेरह मिनट से रात को नौ बजकर छब्बीस मिनट तक स्वर्ग लोक की भद्रा रहेगी।
सौभाग्य स्वयं आपके द्वार आए और आप उसका स्वागत ना करें तो आपसे अधिक अभागा कौन होगा। अगर उसका स्वागत किया जाए तो सुख, संपत्ति, यश, कीर्ति, वंश वृद्धि के साथ परिवार में खुशियों का अपार भंडार भरने से कोई नहीं रोक सकता। जी हाँ, पितृपक्ष यानी श्राद्ध का समय वही समय है जब हमारे पूर्वज पितृगण हमारे द्वार तक आते हैं। 10 सितंबर से 25 सितंबर तक श्राद्ध पक्ष के दौरान आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र एक दिन के लिए आपके पूर्वज पितृगणों के लिए आपका नाम, गोत्र का संकल्प लेकर पूर्ण विधि विधान से तर्पण किया जाएगा, जिससे पितरों की शांति के साथ साथ Kundali में बनने वाले पितृदोष, काल सर्प दोष एवं तंत्र बाधा जैसी परेशानियों से शीघ्र ही राहत मिलेगी। तो शीघ्र ही समय रहते अपना रजिस्ट्रेशन दिए गए नंबर पर करवाएं। 0291-2799000, 2432625, 2646625, 93147-28165, 98290-26625, 93147-49222।
मेरे प्रिय साथियों, आइए राशिफल की शुरुआत मेष राशि से करते हैं। आज मां दुर्गा को याद करिए अपने माताजी और पिताजी के अच्छे स्वास्थ्य के लिए। बिजनेस में आपके बनते कार्यों में कई प्रकार के रोड़े आ जाने वाले हैं। काम में डिले, डिस्टर्बेंस, आलस्य और लापरवाही की वजह से गलत डिसीजन लेंगे, बचिए। अपनी इन आदतों पर काबू पाइए जो कि झूठ बोलना, गाली गलौज करना या कोई नशीली चीजों का सेवन करना है। अपने व्यक्तिगत कार्यों में किसी बाहरी व्यक्ति को शामिल न करें। वर्क प्लेस पर आप किसी घटना से निराश और परेशान होने वाले हैं। आपको कड़ी मेहनत और स्मार्ट वर्क अब करना होगा। आपके सीनियर्स काम के बारे में कुछ परेशान हो सकते हैं या आपको भी कर सकते हैं। परिवार के सदस्यों की शिकायतों का थोड़ा सामना करना पड़ेगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स के व्यवहार और आचरण में आज कुछ गड़बड़ी आने वाली, इस पर ध्यान दीजिए। गति के लिए चरण जरूरी है और प्रगति के लिए आचरण जरूरी है। समय आपके पक्ष में ट्रैवल को लेकर नहीं है, सावधान रहें। युवा वर्ग आलस्य का त्याग करें। इनोवेटिव और क्रिएटिव आइडियाज को सिर्फ लोगों को बताने का काम न करें, उन्हें अप्लाई करें। टेक्नोलॉजी का आज ज्यादा उपयोग करें और जो शुगर पेशेंट है, हार्ट के पेशेंट है, उन लोगों के लिए समय अच्छा नहीं, ख्याल रखिएगा। बात करते हैं वृषभ राशि की। आज दोस्त, यार और रिश्तेदार जिसके साथ भी आपको बात करना अच्छा लगता है, उनके साथ समय ज्यादा से ज्यादा गुजारिए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपने अपने फील्ड में चुस्त और तंदुरुस्त रहते हुए आगे बढ़ेंगे। बैंक, फाइनेंस, अकाउंट्स, शेयर बाजार, वायदा बाजार, म्यूचुअल फंड, इंश्योरेंस, इससे संबंधित काम आज निपट जाएंगे या निपटाने चाहिए।
कॉरपोरेट मीटिंग में किसी व्यक्ति से मिल रही नकारात्मक टिक्का टिप्पणी, आपके बारे में कोई गलत बात करेगा, आप उन लोगों पर ध्यान मत दीजिए। अन्य लोगों की बातों से अधिक अपनी भावनाओं पर ध्यान देना जरूरी है। लोगों द्वारा बोली गई बातें या उनके व्यक्तित्व को बदल पाना लगभग असंभव है, इसीलिए आपको अपनी भावनाओं पर ही ध्यान देना चाहिए। अपने नेटवर्क का विस्तार करें, नए कॉन्टैक्ट बनाएं, अच्छे लोगों से संपर्क भविष्य में आपके लिए लाभकारी रहेंगे। ऑफिस में तेजी से काम करना होगा, साथ ही अपनी टीम को साथ लेकर मोटिवेट करते हुए एक्टिव करना होगा। प्रोजेक्ट पर ध्यान दीजिए, आज जल्दी प्रोजेक्ट पूरा हो सकता है। समय फैशन, पैशन, हॉबीज के लिए मिल जाएगा। इस प्रोजेक्ट के जरिए भविष्य में बढ़ोतरी होगी। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ आज प्यार, मोहब्बत, ट्रैवल करना, कुछ अच्छी चीजें खरीदना, कुछ गपशप मारने का मौका जरूर मिलेगा। सेहत पहले से बेटर है। बात करते हैं मिथुन राशि की। अपने द्वारा बनाई गई संपत्ति है या पैतृक संपत्ति, इनहेरिटेंस, उसके रिनोवेशन, डॉक्यूमेंटेशन या फिर उसके बारे में कुछ न कुछ खरीद फरोख्त का काम आज आप कर सकते हैं। खाद्य सामग्री का, food and beverages, hotel, restaurant, daily needs, ऐसे लोग जो आईटी प्रोफेशनल है, सर्विस प्रोवाइडर है, फ्रीलांसर है, उन लोगों को जॉब और बिजनेस में आर्थिक लाभ मिलेगा, नए कॉन्टैक्ट मिलेंगे। बाकी व्यापार जो मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं उनका अपना ही कोई साथी छोड़कर जा सकता है, थोड़ा अपने एम्प्लॉयज पर ध्यान दीजिए। कुछ फाइनेंशियल परेशानी जरूर आएगी, लेकिन अपने बुद्धि बल और चतुराई से उसका सामना करते हुए समाधान निकाल ही लेंगे। किसी जरूरी गैर सरकारी या सरकारी मीटिंग में शामिल हो सकते हैं। बुध आदित्य योग के बनने से और वरियान योग के बनने से आय, मान, पद, प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। अपनी प्रतिभा को निखारना अब होगा। अपनी पर्सनैलिटी का पूरा उपयोग करिए जिससे बॉस खुश होंगे। आपको लोग सब सहयोग करें, ख्याल अच्छा है, लेकिन आप कितना लोगों को सहयोग करते हैं जरूर आकलन करिएगा। निकट संबंधियों के साथ और पड़ोसियों के साथ व्यवहार अच्छे से करिए, संबंध मजबूत होंगे। अनमैरिड पर्सन्स के लिए आज प्रपोजल अच्छे आ सकते हैं और श्राद्ध के बाद, बाद उन्हें फाइनल किया जा सकता है। आज आपकी कोशिश होनी चाहिए कि आप पैसे को बचाएं और गैर जरूरी खर्चे ना करें। यंग एंटरप्रेन्योर जो सरकारी नौकरी की चाहत रखते हैं उनके लिए आज का दिन बहुत विशेष है। स्वास्थ्य पहले से बेटर है, इसलिए एक्स्ट्रा और एडवांस में काम करिए। बात करते हैं अगली राशि और वो है कर्क। बौद्धिक विकास, आईक्यू और ईक्यू लेवल बेटर होना, कुछ कर गुजरने की भावना, तमन्ना आपके भीतर आएगी। पिता, दादा, ताऊजी, चाचा जी या यूं कहें कि पैटर्नल से आज सम्मान आपको मिलेगा और उनका मार्गदर्शन आपके लिए बहुत लाभकारी रहेगा। मंदिर स्थल की साफ सफाई और सजावट का काम करें। मंदिर जाकर वहां कुछ देर रुकना, सेवा करना शुभ रहेगा। आत्मसम्मान, विश्वास और आपके अंदर से एक फीलिंग आएगी कि यस, आप एक बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। वरियान और वाशी योग के बनने से बिजनेस में किसी अनुभवी व्यक्ति के मार्गदर्शन से आपका कोई काम हल होगा। प्रॉपर्टी या किसी और से संबंधित कोई काम अगर अटका हुआ है, लगातार प्रयास करिए, किसी को ना बताएं, आपका काम बन जाएगा। वर्क प्लेस पर एक तो जल्दीबाजी बिल्कुल नहीं करनी। वर्क प्लेस पर कोशिश करें कि बेस्ट एम्प्लॉयज का अवार्ड आपको मिल जाए, इसके लिए बेस्ट एम्प्लॉयर बनने के लिए कोशिश करते रहे। मान सम्मान आपका बढ़ेगा। कड़ी मेहनत और स्मार्ट वर्क, रूटीन में थोड़ा बदलाव आप देखिएगा, आपको यादगार और शानदार दिन बनाने पर कहीं ना कहीं मदद करेगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स आलस्य और सोशल मीडिया या दूसरी चीज़ों में ऐसे इन्वॉल्व होंगे कि कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो जाएंगे। इससे आपको ध्यान रखना चाहिए कि आपका समय खराब ना हो। सिंह राशि, आज नए कॉन्टैक्ट बनेंगे। सोशल मीडिया, चलते फिरते किसी से कॉन्टैक्ट, कब कॉन्ट्रैक्ट दिला दे पता नहीं चलता है। कारोबारी एक बात का ध्यान रखें कि जिस काम की उन्हें जानकारी न हो उसमें निवेश न करें, अन्यथा नुकसान भी हो सकता है। बिजनेस में आप द्वारा जल्दीबाजी और इमोशंस में लिए गए डिसीजन गलत साबित हो सकते हैं। पैसों से जुड़े हुए सारे काम खुद करिए, किसी पर भी भरोसा न करें, वरना पैसा फंसना, नुकसान और धोखा और उससे बढ़ने वाला तनाव बढ़ जाएगा। आपकी नींद अगर अधूरी रही तो आज का दिन डिस्टर्ब हो जाएगा। वर्क प्लेस पर काम में सफलता आपके हाथ से निकल जाएगी, क्योंकि लेट लतीफ़ फिर आलस्य आप पर हावी रहेगा। कंफ्यूजन, डबल माइंड, कहीं जलाना, जुबान खराब होना, ये सब हो सकता है, इस पर अलर्ट रहिए। थोड़ा घरेलू उलझनों को कम करने के लिए, कुटुंब में, परिवार में वाद विवाद और क्लेश को खत्म करने के लिए आपको एक त्याग आज करना पड़ेगा। शत्रु कहीं हानि ना पहुंचा दे, इसलिए अपना और अपनों का सुरक्षा चक्र तैयार करिए। दान, पूजा पाठ, धर्म कर्म में जितना मन लगाओगे उतना अच्छा है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, परिस्थिति का पहले आंकलन करिए, फिर अपने डे को डिजाइन करिए, पॉजिटिविटी बढ़ेगी। बात करते हैं कन्या राशि की। छोटी हो या बड़ी हो, भाई हो या बहन, अपने हो या कजिन, खुशी की खबर आप लोग जनरेट करेंगे। जितना खुश रहोगे, एक दूसरे की मदद करोगे, उतना ही माता और पिताजी को बहुत अच्छा फील होगा। बिजनेस में पार्टनरशिप में किया गया काम आपके लिए शानदार होगा और अपने पार्टनर के साथ छोटी छोटी बातों को नजरअंदाज करते हुए बड़ा सोचिए। अपने संपर्क को एक्टिव अब करना होगा, तभी जाकर नए ऑफर आपको मिल सकते हैं जॉब के लिए भी। एक तो आज जल्दीबाजी मत करिएगा और आंख खोल कर काम करिएगा, क्योंकि आंख बंद करके किसी पर भी अंधा विश्वास कर लेंगे तो आपको डिस्टर्बेंस हो सकता है। और नए ऑफर का इस्तेमाल करके आपको आज लाभ कमाना है। वर्क प्लेस पर किसी भी व्यक्ति के नकारात्मक ऊर्जा का आप पर प्रभाव न पड़े, इसलिए ऐसे लोगों पर ध्यान देना बंद कर दीजिए। इसी से आपका मानसिक स्वास्थ्य शानदार होगा। अन्य लोग जो आपकी तरफ अच्छे ढंग से देखते हैं, आपके लिए अच्छा सोचते हैं, अच्छा करते हैं, उन लोगों को दिमाग से नहीं दिल से जवाब दीजिएगा। भविष्य से संबंधित कोई अच्छी योजना बनाना, चिंता को छोड़कर चिंतन करना लाभ देगा। विवाह से संबंधित निर्णय या किसी शुभ और मांगलिक कार्यों के लिए खर्चे के लिए आज निर्णय लिया जा सकता है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, जी जान लगा दीजिए, पूरा ध्यान केंद्रित करिए। ज्ञान का सारा रहस्य एकाग्रता में है। मित्रों, दोस्तों के साथ, अपनों के साथ ग्रुप डिस्कशन करके आपको बहुत अच्छा फील हो सकता है। मेरे प्रिय साथियों, आइए छह राशि बाद श्राद्ध स्पेशल बात करते हैं कि पितृ दोष होने पर व्यक्ति के जीवन में क्या क्या लक्षण आते हैं? संतान सुख मिलता है लेकिन संतान से सुख नहीं मिलता है, बल्कि अबॉर्शन, मिसकैरेज, ऑपरेशन भी हो जाता है। नौकरी और व्यवसाय में मेहनत करने के बावजूद भी अपमान और हानि होती है। परिवार में अक्सर कलह बनी रहती है, एकता न होना, परिवार में किसी न किसी व्यक्ति का सदैव अस्वस्थ होना, जैसे शुभ और मांगलिक कार्य होंगे लड़ाई झगड़े शुरू हो जाएंगे और विवाह, सगाई, संबंध किसी प्रकार का न होना, होते हुए बिगड़ जाना कहीं ना कहीं ये पितृदोष के लक्षण हैं। इसलिए पितृदोष मुक्ति के बहुत सारी बातें मैंने बताई है, उसका अनुसरण करना चाहिए। बात करते हैं तुला राशि की। अपने पिता, बड़े बुजुर्ग, ग्रैंड पेरेंट्स के आदर्शों पर चलिए। आज उन्हें याद करने का दिन है। व्यवसाय के क्षेत्र में किसी प्रकार की राजनीति का सामना करना पड़ सकता है। कोई आपकी ही जड़ें काट सकता है, ध्यान रखिए। अपने करियर को और बेहतर बनाने, बनाने का जुनून आपके भीतर रहेगा। नौकरी पेशा लोगों को कोई ऑफिशियल ट्रैवलिंग का ऑर्डर मिल सकता है। किसी के साथ यात्रा करके नए अनुबंध बनाने का दिन है और उसमें बिजनेस विद प्लेजर भी होगा। बच्चों के और बड़े बुजुर्गों के स्वास्थ्य और खान पान पर ध्यान दीजिए। सामाजिक गतिविधियों में हिस्सा लेने का आपको मौका मिलेगा। जीवन में सामाजिक सक्रियता बहुत जरूरी है, इसीलिए बढ़ चढ़ कर उसमें भाग लीजिए। घर में आप शाम को अपने परिवार के सदस्यों के साथ प्यारा समय बिताएंगे। जो दिन परिवार के साथ बीते वो जिंदगी है, बाकी तो ऐसे ही जिंदगी कट रही है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स को आज उन्नति भरा कहीं न कहीं अवसर मिलेगा, उस पर आप ध्यान दीजिए। योग प्राणायाम से दिन की शुरुआत करिए। वृश्चिक राशि, ज्ञान, विवेक, एंथुजियाज्म में डेवलपमेंट होगा। कारोबार को आगे बढ़ाने के अवसर हाथ लगेंगे। सोच समझ कर ही आप आगे बढ़ें, धन लाभ के नए अवसर मिलेंगे। बुध आदित्य और वरियान योग के बनने से बिजनेस में आपके लिए लाभदायक परिस्थिति बनी हुई है। शुभ चिंतक की मदद से आपकी कोई महत्वाकांक्षा पूरी होगी। वर्क प्लेस पर काम से संबंधित परियोजनाओं को आगे बढ़ाकर आप बहुत अच्छा फील करेंगे। अपना ध्यान व्यर्थ की गतिविधियों में न लगाकर अपने काम पर लगाइए, भविष्य के लिए लगाइए। आपके वैवाहिक यानी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में सेपरेशन होना जरूरी है, वरना ना हम घर के रहेंगे ना घाट के रहेंगे। डाइनिंग टेबल को ऑफिस टेबल बना रहे होंगे और ऑफिस टेबल को डाइनिंग टेबल बना रहे होंगे। इस पर ध्यान दीजिए। माता पिताजी के स्वास्थ्य पर ध्यान दीजिए। माँ एक ऐसी बैंक है जहां आप हर भावना और दुख को जमा कर सकते हैं, और पिता एक ऐसा क्रेडिट कार्ड है जिसके पास बैलेंस ना होते हुए भी हमारे सपने पूरे करने की वो कोशिश करते हैं। कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट के लिए आज उचित समय है। अपने टीचर, कोच, मेंटोर से कुछ सलाह लेकर आज आप बेहतर काम कर लेंगे। सेहत पहले से बेहतर है, इसलिए एक्स्ट्रा और एडवांस में काम करिए। धनु राशि, आज यात्रा में थोड़ी समस्या आ सकती है, इसलिए किसी और को भेज दें, छोटी कर दें यात्रा या फिर वर्चुअल कर लें, इस पर ध्यान दीजिए। ऑफिस की गोपनीय बातों को अपने तक ही सीमित रखें, वरना बाहरी व्यक्ति को पता लगने पर आपकी इमेज खराब हो सकती है। आपको हो सकता है कि विभागीय कार्रवाई से भी गुजरना पड़े। आप अच्छी संगत यानी अच्छी कंपनी का ध्यान रखिए। तर्क जरूर करिए, वितर्क और कुतर्क न करें। वर्क प्लेस पर व्यर्थ की बाधा आपके वाद विवाद करने की वजह से आएगी और इससे मन अशांत होगा। जब जल गंदा हो तो उसे हिलाते नहीं बल्कि शांत छोड़ देते हैं, जिससे गंदगी अपने आप नीचे बैठ जाए। इसी प्रकार जीवन में जब परेशानी आए तो बेचैन होने के बजाय शांत रहकर विचार करें, हल जरूर निकलेगा।
आपका काम सामान्य से बेहतर गति से आगे बढ़ सकता है अगर आप सुबह से ही उत्साहित रहें। पारिवारिक कलह को दूर करने के लिए आज प्रयास सार्थक होंगे। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपने अपने फील्ड में महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण फैसले लेते हुए आगे बढ़ेंगे। जटिल समस्याओं का समाधान मां बाबूजी के चरणों से निकलेगा। वाहन ढंग से चलाएं, वरना यात्रा में पहले भी मैंने कहा है तकलीफ आ सकती है। धारदार हथियार, आग, करंट और नुकीली चीजों से बहुत सावधान रहिए। बात करते हैं मकर राशि की। आज एक बिजनेस पर्सन के तरीके सोचिए, प्रोजेक्ट बनाकर दिन को जिए। बिजनेस में आप एक असंभव परियोजना पर भी अपना पैसा लगा सकते हैं, ऊर्जा लगा सकते हैं, जो भविष्य में लाभ जरूर देगी। कोई मामूली राशि भी खर्च हो जाए, लेकिन आपको इस पर ध्यान देना चाहिए कि धन की आमदन जो आमद है वो अच्छी हो सके। नौकरी में अच्छा लाभ आपको मिल सकता है और पैसे से पैसे कमाने के अवसर भी मिल सकते हैं। समय अच्छा है, इसे बेहतर बनाने के लिए समय का सही इस्तेमाल करिए। कुछ परेशानियां आपको फाइनेंस को लेकर आ सकती है, लेकिन अपने बुद्धि बल और चतुराई से उसका समाधान निकालेंगे। निकट संबंधी और दोस्तों के साथ ग्रुप डिस्कशन करके आज आपको बहुत अच्छा फील होगा। तार्किक रूप से आप सोचेंगे। पारिवारिक स्थिति को बेहतर बनाने के लिए अच्छा भोजन, अच्छा म्यूजिक, अच्छी बातों का अनुसरण करिए विदाउट गैजेट। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, कोई जटिल समस्या नहीं है, सिर्फ समस्या आपने खुद ने बना रखी है, उस पर ध्यान दीजिए। हाई या लो ब्लड प्रेशर, हार्ट और डायबिटीज के मरीज के लिए आज का दिन अच्छा नहीं है, बहुत ख्याल रखना पड़ेगा। कुंभ राशि, मानसिक और शारीरिक रूप से तनाव अगर है तो अच्छे डॉक्टर, नीम हकीम, वैद्यराज से मिलिए। योग, प्राणायाम, स्पोर्ट्स एक्टिविटी से दिन की शुरुआत करिए। सुनफा और वरियान योग के बनने से बिजनेस में पार्टनरशिप में लिया गया फैसला और किया गया काम उपयुक्त साबित होगा। यह काम आसानी से नहीं हो सकता है, लेकिन अधिक मेहनत और स्मार्ट वर्क से पूरा जरूर हो सकता है। विरोधी और शत्रुओं का पक्ष आप आपकी वजह से थोड़ा उनका कमजोर रहेगा। आपके प्रोडक्ट की छाप लोग देखेंगे। आपका प्रोडक्ट छा सकता है, आपको बस उसकी पैकेजिंग और सोशल मीडिया पर मार्केटिंग पर ध्यान देना है। वर्क प्लेस पर अपने रूटीन को बदलना ही लाभ दे सकता है। मेरे प्रिय साथियों, कुछ महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट, पैसे और चीजों को संभाल कर रखिए, चोरी या कोई खतरा है घूमने का। रूटीन को आप ऐसे डिजाइन करिए कि फैशन, पैशन, हॉबीज के लिए आप समय निकाल सकें। आपकी ऊर्जा और समय का सदुपयोग हो गया तो समझो आज एक खुशी की खबर आप जनरेट कर देंगे। फिजूल के खर्च और उससे बढ़ रहे कर्ज पर नियंत्रण लाना ही होगा। आपका हर एक पैसा आपके लिए बहुत कीमती है, इसीलिए इसे सोच समझ के खर्च करें। लव पार्टनर, लाइफ पार्टनर की भावनाओं को समझिए, मिल बैठकर आगे बढ़ने के बारे में सोचिए, छोटी छोटी बातों को नजरअंदाज करिए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स जोश, आत्मसम्मान और विश्वास से आज का दिन जिएंगे। मीन राशि, आकस्मिक धनलाभ, अचानक से किसी से मेल मुलाकात आपको लाभ दे सकती है। दिन की शुरुआत में कारोबारी लोगों को थोड़ी परेशानी आ सकती है, लेकिन दोपहर के बाद विवेक से, बुद्धिबल से, वरियान योग की वजह से आप समाधान निकाल लेंगे। विदेश से संबंधित जॉब, बिजनेस, पढ़ाई करने वाले लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। कई डॉक्यूमेंट देने हैं, अप्लाई करना है, चाहे वो वीजा हो या कोई फॉर्म भरना है, आज का दिन शुभ है।
ऑफिस में कठोर मेहनत बल्कि स्मार्ट वर्क करने से आपको प्रसन्नता मिलेगी। वाशी, सुनफा और वरियान योग के बनने से वर्क प्लेस पर एकाग्रता, डेडिकेशन और डिसिप्लिन नए प्रोजेक्ट की तरफ आपको आगे बढ़ाएंगे। किसी शुभ कार्य की शुरुआत आज कर रहे हैं तो उस पर योजना बनाइए, कोशिश करें कि उसे टाले नहीं। आप और आपके लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ अच्छा संबंध बन सकता है, लेकिन किसी तीसरे पर आंख मूंद करके भरोसा करके खुद लड़ाई झगड़ा न कर लें, इस पर ध्यान देना पड़ेगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स आज गंभीर बन जाएं। लेट लतीफी, आलस्य और ओवर कॉन्फिडेंस में फंसने वाले, इससे बचना होगा। मेरे प्रिय साथियों, आइए अब कार्यक्रम का तो बात करते हैं आज के एस्ट्रो ज्ञान की। अगर आपकी राशि तुला, वृश्चिक, मकर, कुंभ, मीन है तो आपके लिए शुभ दिन है। वृषभ, मिथुन, कर्क, कन्या राशि वाले लोगों के लिए सामान्य दिन है, परंतु मेष, सिंह, धनु राशि वाले लोगों को संभल कर रहना पड़ेगा। आज आप हनुमान जी के सामने एक नारियल अपने सिर के ऊपर से सात बार उबार कर वहीं फोड़ दीजिए। आप उसके बाद ये प्रसाद आसपास के लोग और परिवार में बांट दीजिए। न भी करें तो कोई बात नहीं, भगवान के मंदिर में रहने दीजिए, आपके काम गति पकड़ेंगे, राशि पर आए हुए संकट के बादल हल हो जाएंगे। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। <clears throat> आप मुझसे पर्सनली मिल भी सकते हैं और टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा जुड़ भी सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।
इस दीपावली लक्ष्मी दौड़ी चली आएगी आपके द्वार, अपने आंचल में भरकर खुशियां अपार, सौभाग्यदायक महालक्ष्मी साधना द्वारा। धन त्रयोदशी से भैया दूज यानी 23 अक्टूबर से 26 अक्टूबर तक हमारे साथ मनाएं महालक्ष्मी महोत्सव। इन साधनाओं में आप पाएंगे 27 मंत्र सिद्ध लक्ष्मी प्रिय पूजन सामग्री। तो देर किस बात की, करिए पूजा और उठाए लाभ, क्योंकि दीपावली का त्योहार अपने साथ लेकर आया है खुशियों की सौगात। आपके जीवन में कर देगा धन और वैभव की बरसात। महालक्ष्मी पूजन पैकेट प्राप्त करने के लिए संपर्क करें।